अल्रेट गाइज हम्जाइज एर बैक विद अनेधर वीडियो और आज की वीडियो का टॉपिक है वो काफी ज्यादा इंट्रेस्टेट हैं यूज आइफोन प्राइज इन पाकिस्तान तो गाइज इस वीडियो में मैं आइफोन 5 तो आइफोन 11 प्रो मैक्स तक जितने भी आ एकसेसरीज हैं ये प्राइज एसन नहीं होता कि आपको फिक्स प्राइज में कोई मोबाइल मेलेगा हो सकता है जो मैंने आपको प्राइज बताई हूं इससे वो काफी लेस में भी मिल जाए या महिंगा भी मिल सकता है तो शूरू करता हूं मैं अपनी वीडियो सबसे पहल के मिलेंगे वो around 4,500 रुपीज है of course आप अगर bargaining करोगे तो आपको इतने में ये मिल जाएगा अगर आपके पास 4,500 रुपीज है तो आपको कोई ना कोई आइफोन 5 मिल ही जाएगा और जो इसके maximum price जाते हैं about 7,500 रुपीज तक जाते हैं जादा से जादा जो ये मुबाल ये 7,500 रुपीज तक हो सकता है and guys move to the next iPhone जो है वो iPhone 5S है और 5S के जो price है market में वो about 85,000 रुपीज से 95,000 रुपीज तक है और guys ये मुबाल जो है factory unlock और PT approved है अगर आप चाहते हैं मैं JV पर भी इसी तरह की वीडियो बनाऊ तो आप मुझे comment में ज़रूर बिताएगा और जो maximum price है iPhone 5K वो 14,000-15,000 तक मिल जाता है of course अगर आप maximum price में लोगे तो आपको अच्छी condition में मिलेगा charger, box, hand pro, जितनी भी चीज़ें हो सकता आपको वो भी मिल जाए and guys ये price जितनी भी है ये huge market में and while I am recording this video जो current situation है मैंने जितनी भी research किया वो ये ही price है market में of course ये price जो हैं कम जादा हो सकते है हो सकता आपको minimum amount से भी less में मिल जाए ये maximum amount से भी जादा मिल जाए because ये huge market है तो आपको price थोड़ी बहुत bargaining भी करनी परती है so guys move to the next iPhone जो है वो iPhone 6 है और iPhone 6 के जो price है minimum अगर आप iPhone 6 buy करना चाते है iPhone 6 factory unlock PTA approved तो उसके price है 15,000 रुपीज market में तो minimum अगर आप iPhone 6 buy करना चाते हैं तो आप 15,000 से 16,000 तक अपनी range बना सकते हैं आपको इस price में easily iPhone 6 market में मिल जाएगा और इस price में ये काफी अच्छा mobile है बड़ी जल्दी इसका review भी बनाने वाला हूँ डीटेल में मैं इस channel पर तो अगर आप नहीं है तो subscribe ज़रूर कर दिना और काफी अच्छा mobile है ये अभी भी आपको touch ID मिलती है जो कि iPhone SE 2020 में भी है अफकोर्स ये जो touch ID है ये first generation की है बट अच्छा mobile है iPhone 6 भी अच्छी होगी क्योंकि इसके price सादे है तो move to the next iPhone जो है iPhone 6S है और iPhone 6S और iPhone 6 में भी काफी जादा difference नहीं है like almost similar है body wise लेकिन अंदर से जो internals है और बोट अफ दो smartphones have different तो iPhone 6S के minimum price है 16GB के तो 21,000 रुपीज का आपको easily मिल सकता है market में minimum हो सकता आपको इससे less में मिल जाए अगर आप ट्राइ करें market में तो 21,000 रुपीज में आपको iPhone 6S मिल सकता है 16GB variant में without any problems और iPhone 6S के जो market में price maximum है वो about 30K में आपको easily मिल जाएगा of course जो अगर आप जादा price दोगे तो आपको जो condition अच्छी मेलेगी battery health भी अच्छी होगी तो अगर आप iPhone 6S भाई करना चाहते हैं तो अपना budget आप 21 से 30K से अबफ रख सकते हैं आपको इस price में easily iPhone 6S मिल जाएगा और guys जो next iPhone है मेरे list में उस पर जाने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ तो move to the next iPhone that we have is iPhone 7 iPhone 7 काफी जाधा requested था काफी लोगो ना मेरे से IG इसी model के बारे में पूछा था तो guys अगर आप iPhone 7 बाई करना चाहते हैं जो minimum price iPhone 7 के market में वो above 30 की हैं like 32, 33, about 35K आपको इतने price में अच्छा iPhone 7 factory unlock P.T. approved मिल जाएगा with decent amount of battery health तो maximum price की बात की जाए तो ये 45K तक भी जाता है लेकिन of course अगर आप इतने का बाई करोगे तो आपको जो है अच्छी condition में मिलेगा और साथ ही साथ उसकी accessories भी होंगी लेकिन अगर आपका budget लो है तो आपको easily ये mobile 32 से 35K में मिल जाएगा in market P.T. approved of course जो condition हो सकता है उसकी normal हो और साथ उसकी accessories भी हो सकता है ना हो लेकिन आपको इस price में iPhone 7 मिल जाएगा in market तो अगर आप iPhone 7 बाई करना चाते हैं तो अपना minimum budget आप 35K तक सेट कर सकते हैं तो guys move to the next iPhone ये भी काफी जादा requested model था iPhone 7 Plus और iPhone 7 Plus काफी अच्छा mobile है इस पर मैं डीटेल वीडियो भी बनाने वाला हो बहुत जल्दी तो अगर आप लोग देखना चाते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और अगर आप iPhone 7 Plus 32GB में बाई करना चाते हैं with good condition PTI approved factory unlock तो आपको जो अपना minimum budget रखना चाहिए वो about 50,000 रुपीस है 50,000 में आपको काफी अच्छा iPhone 7 Plus मिल सकता है मार्केट में और 50,000 में ये mobile काफी अच्छी condition में भी मिल जाएगा आपको with decent amount of battery health तो काफी अच्छा mobile है पोट्रेट वगेड़ा भी बहुत ही अच्छा है one of the best portrait मलता है आपको still in 2020 तो maximum price की बात की जाए iPhone 7 Plus की तो वो 60K है और of course अगर आप 60K वाला iPhone 7 Plus बाई करोगे तो हो सकता है आपको चो है 128GB विरी भी मिल जाए और condition भी काफी अच्छी हो सकती है and guys यह चितनी भी price मैंने डिसक्स की है अगर आप negotiate price करोगे तो आपको काफी less price में भी मिल जाएगा in my personal example अगर मैंने इंच में से कोई भी iPhone बाई करना हो तो मैं minimum price से भी काफी less price में बाई करे लूँगा let's take my example recently मैंने iPhone X बाई किया है और इसका vlog भी बनाया है मैंने तो आप लोग में देख सकते हैं मैंने कितने का भी किया by the way मैंने काफी cheap price में भी किया है as to as compared to the market तो अगर आप लोग इंट्रस्टेड हैं तो व्लोग में देख सकते हैं and guys move to the next iPhone that we have in my list is iPhone 8 तो अगर आप iPhone 8 बाई करना चाहते हैं 64GB factory unload PT approved तो minimum budget 55,000 रुपीज आप सेट कर सकते हैं इस price में आपको iPhone 8 मिल जाएगा and of course अगर आप bargaining करेंगे तो आपको इससे less भी मिल सकता है और iPhone 8 के जो maximum price है वो about 65,000 रुपीज है तो अगर आप iPhone 8 65,000 रुपीज बाई करेंगे तो condition भी काफी अच्छी होगी और हो सकता साथ आपको इसके accessories भी मिल जाएए तो guys next iPhone पर जाने से पहले आपसे चोटी से request है इस वीडियो को बनाने में काफी जादा research and time लगा है तो guys अगर आप लोग मेरे वर्ड को appreciate करना चाते है तो मेरे चैनल को subscribe कर सकते है और साथ ही साथ लाइक भी दबा सकते है तो move to the next iPhone that we have is the iPhone 8 Plus तो iPhone 8 Plus आपको कितने में मिल जाएगा in market used condition of course तो अगर आप iPhone 8 Plus बाई करना चाते है तो जो इसके price है market में minimum of course इस mobile के price मुझे personally तोर पर थोड़े से ज़्यादा लगे बट जो market में इसके price है वो 75,000 रुपीस minimum है इससे कम है मुझे मिला नहीं और जो मुझे मिला भी उसकी condition कोई खास अच्छी नहीं थे और थोड़े बहुत फॉल भी थे तो अगर आप iPhone 8 Plus भाई करना चाते हैं तो अपनी जो range है वो आप minimum भी 75,000 रुपीस और जो maximum price है वो 85,000 95,000 में आपको काफी अच्छा iPhone 8 Plus मिल जाएगा with glass pack और अभी भी काफी अच्छा mobile है iPhone 8 Plus in 2020 तो अगर आप iPhone 8 Plus भाई करना चाते हैं तो minimum इसकी जो range है वो 75,000 रुपीस से 85,000 तक है और अगर आप price negotiate करवाते हैं तो आपको हो सकता है इससे काफी less price में भी मिल जाए because यह आपे depend करता है आप कितनी negotiate करवा सकते हैं price and guys move to the next iPhone जो दो हैं काफी जादा requested थे तो मेरे पास तो Instagram पर सबसे जादा मेसेज आए उन में से जो एक iPhone ना वो है iPhone X iPhone X आपको minimum कितने तक का मिल जाएगा market में factory unlock PT approved without any fault in good condition तो guys अगर आप iPhone X 64GB भी बाई करना चाते हैं without any problem तो minimum जो price ना iPhone X के वो 85,000 रुपीस है market में in good condition with good battery health तो minimum price आप 85,000 रुपीस set कर सकते हैं अगर आपने iPhone X buy करना है और यह जो iPhone X iC के बारे मैं बात कर रहा था यह मैंने recently यह भी buy किया और विलोग भी बनाया है मैंने इसका तो मैं आपको suggest करूँगा आपको लाजमी देखना काफी जादा tips and tricks share किया है मैंने कि आप लोग किस थारा cheap आईफोन बाई कर सकते हैं जो मैंने आपको minimum बताए है मैंने इससे काफी less price में बाई किया वह यह आईफोन तो आप मेरा विलोग देख लेना आपको पता चल जाएगा कि आप किस थारा iPhone बाई कर सकते हैं गूड और रिजनेबल प्राइस तो जो मैक्सिमम प्राइस आईफोन एक्स के वह 1,500 रूपीज है आपको 85,000 से 1,500 रूपीज तक आईफोन एक्स मिल जाएगा इन मार्केट 64GB से हो सकता आपको जो है 256GB वाला वेरेंट भी मिल जाएए अगर आप प्राइस ज्यादा प्राइस में तो मिनिमम जो इसके प्राइस मुझे मार्केट में देखने को मिले वो अबाउट 87,000 रूपीज थे तो जो मैक्सिमम प्राइज है वो एक लाग 5,000 रूपी है आईफोन एक्स आर के और अगर आपको इससे जादे मिलता तो थो थोड़ा बहुत इस पर तो मैं डीटेल में वीडियो भी बनाऊँगा बट राइट नौ गाइस अभी हम सिर्फ पर ही बात करें तो अगर आप आप आइफोन एक्स आर बाय करना चाहते हैं तो 87,000 रूपीज से एक लाग 5 या एक लाग 7,000 तक आपको अपना बजट साथ करना चाहिए और इ अगर आपको नहीं बता कि नौन PTA प्रूफ और JV और iCloud Bypass क्या होता है तो मैंने इन टोपिक्स पर काफी साथे डीटेल में वीडियो अपने चैनल पर अल्री अप्लोड की में हैं तो I suggest you to watch those videos if you want to learn more about those iPhones and guys move to the next iPhone that we have is an iPhone XS और iPhone XS और X में क्या difference है iPhone X और X में जो में डिफ XS के वो 93,000 से 95,000 तक हैं यह minimum price है और maximum price आपको 1,10,000 या 1,15,000 तक मिल जाएगा iPhone XS in market तो guys अगर आप iPhone XS और आप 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 से लेकर 1,10,15,000 तक रख सकते हैं आपको इस price में easily iPhone XS मिल जाएगा PT approved factory unlock in good condition with a decent amount of battery health as well and guys move to the next iPhone that we have is an iPhone 11 iPhone 11 used market में with good condition तो minimum price है जो iPhone 11 के वो 1,15,000 से 1,35,000 तक आपको मिल सकता है market में अगर आप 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 11 बाय करना चाहते हैं 64GB तो आप अपना budget जो है 1,15,000 से 1,15,000 से 40,000 तक set कर सकते हैं आपको इस price में easily market में मिल जाएग iPhone and guys जैसा कि मैंने आपको वीडियो के शूरू मे बताया है जितने भी price में ने discuss कि यह used price है और used price में हर बंदे के जो price है वो different होते हैं तो अगर आप bargaining करेंगे तो आपको हो सकता है minimum price है भी काफी less में मिल जाए और maximum price है भी आपको less में मिल सकता है iPhone and guys second last iPhone that we have in my list is iPhone 11 Pro 64GB भी कितने का मिल सकता है आपको market में iPhone 11 Pro 1,62,63 से शुर 1000 रुपीज तक जाता है और इसे अबव भी हो सकता है अगर आपको अच्छी condition में मिल रहा है वी warranty इसमें warranty matter भी करती है अगर इसकी warranty है तो आपको इसे expensive भी मिल सकता है and guys last but not least the iPhone that we have is iPhone 11 Pro Max तो अगर आप iPhone 11 Pro Max लेना चाहते है यूज में तो यह सबसे जादा expensive iPhone है in my list इसके ज काफी जाद expensive भी मिल सकता है तो guys यह वीडियो थी iPhone price से related मैंने कोशिच के iPhone 5 से लेकर iPhone 11 Pro तक जितने भी iPhones हैं वो सारे ही cover करूँ तो guys यह huge market के price है iPhone में और अगर आप negotiate करोगे तो हो सकता है तो काफी अच्छी deal भी मिल जाए